नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel target with Goswami पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सभी राज्यों के राज्यपाल और मुख्यमंत्री भी हम इस वीडियो में देख कवर करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को प्लीज़ पूरा कंप्लीट ज़रूर देखिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को पूरा कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। चलिए फिर शुरुआत करते हैं इस सेशन की। उससे पहले दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा। चलिए फिर शुरुआत करते हैं सेशन की फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो दोस्तों गोवा के जो नए राज्यपाल का क्या नाम है? तो दोस्तों गोवा के जो नए राज्यपाल बने हैं वो हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई। तो दोस्तों पी एस श्रीधरन पिल्लई जो कि गोवा के नए राज्यपाल हैं। और गोवा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं, जैसे कि राजधानी है पणजी, मुख्यमंत्री है प्रमोद सावंत, लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा की सीटें भी हम देखेंगे। लोकसभा में दो, राज्यसभा में एक और विधानसभा में यहाँ पर चालीस सीटें मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा उत्तर प्रदेश के नए राज्यपाल कौन बने हैं? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश की जो नई राज्यपाल बनी है वो है आनंदीबेन पटेल। तो option number B right answer हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, राजधानी है यूपी की लखनऊ, मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, लोकसभा में अस्सी, राज्यसभा में इकतीस और विधानसभा में चार सौ तीन सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा बिहार। तो दोस्तों बिहार के राज्यपाल का क्या नाम है? तो बिहार के जो राज्यपाल हैं वो हैं फागू चौहान। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, फागू चौहान। ठीक है, और बिहार की राजधानी है दोस्तों पटना, मुख्यमंत्री हैं यहाँ के नीतीश कुमार, लोकसभा में चालीस, राज्यसभा में सोलह और विधानसभा में दो सौ तैंतालीस सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। आगे बढ़ेंगे गुजरात। तो दोस्तों गुजरात के जो नए राज्यपाल हैं वो कौन बने हैं? वो हैं आचार्य देवव्रत, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आचार्य देवव्रत जो कि गुजरात के नए राज्यपाल हैं। और राजधानी है दोस्तों यहाँ की गांधीनगर, मुख्यमंत्री है भूपेंद्र पटेल, लोकसभा में छब्बीस, राज्यसभा में ग्यारह, विधानसभा में एक सौ बयासी सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे पंजाब। तो पंजाब दोस्तों पंजाब के जो नए राज्यपाल हैं वो कौन है? राइट आंसर होगा बनवारी लाल पुरोहित, जो कि पंजाब के नए राज्यपाल बने हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। दोस्तों पंजाब की जो राजधानी है वो है चंडीगढ़, मुख्यमंत्री है भगवंत मान, लोकसभा में तेरह, राज्यसभा में सात और विधानसभा में एक सौ सत्रह सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। आगे बढ़ेंगे उत्तराखंड के नए राज्यपाल का क्या नाम है? तो दोस्तों उत्तराखंड राज्य के जो नए राज्यपाल हैं वो हैं गुरमीत सिंह, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा गुरमीत सिंह, जो कि उत्तराखंड राज्य के नए राज्यपाल हैं।
राजधानी है यहाँ की देहरादून और गैरसैंण, यहाँ पर दो राजधानियाँ हैं। मुख्यमंत्री है दोस्तों पुष्कर सिंह धामी। लोकसभा में पाँच, राज्यसभा में तीस और विधानसभा में यहाँ पर इकतीस सीटें मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा कर्नाटक। तो कर्नाटक राज्य के राज्यपाल का क्या नाम है दोस्तों? तो ये है थावरचंद्र गहलोत, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, थावरचंद्र गहलोत, जो कि कर्नाटक राज्य के नए राज्यपाल हैं। राजधानी है बेंगलुरु। मुख्यमंत्री दोस्तों बसवराज बोम्मई। लोकसभा में 28, राज्यसभा में 12 और विधानसभा में 224 सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। आगे बढ़ेंगे, मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो दोस्तों मध्य प्रदेश के राज्यपाल है ऑप्शन नंबर सी मांगू भाई छगन भाई पटेल, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। और मध्य प्रदेश की जो राजधानी है वो है भोपाल। मुख्यमंत्री है शिवराज सिंह चौहान। लोकसभा में उनतीस, राज्यसभा में ग्यारह, विधानसभा में दोस्तों 230 सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा हरियाणा। तो दोस्तों हरियाणा के जो राज्यपाल हैं वो कौन है? सही जवाब होगा बंडारू दत्तात्रेय, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। बंडारू दत्तात्रेय जो कि हरियाणा के नए राज्यपाल हैं। और राज, राजधानी है दोस्तों हरियाणा की चंडीगढ़। मुख्यमंत्री है मनोहर लाल खट्टर। लोकसभा में दस, राज्यसभा में पाँच और विधानसभा में दोस्तों नब्बे सीटें इसमें मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा तेलंगाना। दोस्तों तेलंगाना के जो नए राज्यपाल हैं वो है तमिलिसाई सुंदरराजन, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। और जो तेलंगाना की राजधानी है वो है हैदराबाद। मुख्यमंत्री है दोस्तों के चंद्रशेखर राव। लोकसभा में सत्रह, राज्यसभा में सात और विधानसभा में एक सौ उन्नीस सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा पश्चिम बंगाल, ठीक है। तो पश्चिम बंगाल के जो नए राज्यपाल हैं दोस्तों वो कौन है? सही जवाब होगा option number A C B Anand Bose, ठीक है, जो कि अभी हाल ही में नियुक्त हुए हैं। तो ये यहाँ के नए राज्यपाल हैं। राजधानी है कोलकाता। मुख्यमंत्री है ममता बनर्जी। लोकसभा में बयालीस, राज्यसभा में सोलह, विधानसभा में दो सौ चौरानवे सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र के जो नए राज्यपाल हैं वो हैं भगत सिंह कोश्यारी, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। राजधानी है दोस्तों है कि मुंबई। मुख्यमंत्री है एकनाथ शिंदे। लोकसभा में अड़तालीस, राज्यसभा में उन्नीस और विधानसभा में दो सौ अट्ठासी सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा राजस्थान। तो दोस्तों राजस्थान के जो नए राज्यपाल हैं वो हैं कलराज मिश्र, यानी option number A right answer होगा। और यहाँ की जो राजधानी है वो है जयपुर। मुख्यमंत्री है अशोक गहलोत। लोकसभा में पच्चीस, राज्यसभा में दस और विधानसभा में दो सौ सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा मणिपुर। तो मणिपुर के जो राज्यपाल हैं दोस्तों वो हैं ला गणेशन, ठीक है। और यहाँ की जो राजधानी है वो है इम्फाल। मुख्यमंत्री है एन बीरेन सिंह। लोकसभा में दो, राज्यसभा में एक और विधानसभा में दोस्तों साठ सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश की जो राजधानी है दोस्तों वो क्या है?
अमरावती, ठीक है। और आंध्र प्रदेश के जो राज्यपाल हैं वो है विश्वभूषण हरिचंदन। मुख्यमंत्री हैं यहाँ के वाई एस जगनमोहन रेड्डी। लोकसभा में 25, राज्यसभा में 11, विधानसभा में 175 सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा केरल। दोस्तों केरल के जो नए राज्यपाल हैं वो कौन है? तो वो है आरिफ मोहम्मद खान, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। दोस्तों आरिफ मोहम्मद खान जो कि केरल राज्य के नए राज्यपाल हैं, ठीक है। राजधानी है यहाँ की तिरुअनंतपुरम। मुख्यमंत्री है पिनरई विजयन। लोकसभा में 20, राज्यसभा में 9 और विधानसभा में 140 सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। आगे बढ़ेंगे अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश के जो नए राज्यपाल हैं वो कौन है? वो है बी डी मिश्रा, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। और यहाँ की राजधानी है दोस्तों ईटानगर। मुख्यमंत्री है पेमा खांडू। लोकसभा में 2, राज्यसभा में 1 और विधानसभा में यहाँ पर 60 सीटें मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा मिजोरम। दोस्तों मिजोरम की जो राज्यपाल हैं वो है हरिबाबू कंभमपति, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। और यहाँ की जो राजधानी है वो है आइजोल। मुख्यमंत्री है जोरमथंगा। लोकसभा में 1, राज्यसभा में 1 और विधानसभा में दोस्तों 40 सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा त्रिपुरा। तो दोस्तों त्रिपुरा के जो राज्यपाल हैं वो है सत्यदेव नारायण आर्य, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। सत्यदेव नारायण आर्य जो कि त्रिपुरा राज्य के राज्यपाल हैं। मुख्यमंत्री है यहाँ की अगरतला, सॉरी राजधानी है यहाँ की अगरतला। मुख्यमंत्री है माणिक शाह। लोकसभा में 2, राज्यसभा में 1, विधानसभा में यहाँ पर 60 सीटें मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा असम। तो असम राज्य के जो राज्यपाल हैं दोस्तों वो कौन है? तो राइट आंसर होगा जगदीश मुखी, यानी option number C right answer होगा, ठीक है। राजधानी है यहाँ की दिसपुर। मुख्यमंत्री है हेमंत विश्व शर्मा। लोकसभा में 14, राज्यसभा में 7 और विधानसभा में 126 सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा तमिलनाडु। तो तमिलनाडु के जो राज्यपाल हैं वो कौन है? राइट आंसर होगा आर एन रवि, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। राजधानी है यहाँ की चेन्नई और मुख्यमंत्री है एम के स्टालिन। लोकसभा में उनचालीस, राज्यसभा में 18 और विधानसभा में 234 सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा हिमाचल प्रदेश। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश के जो राज्यपाल हैं वो कौन है? सही जवाब होगा राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। राजधानी है दोस्तों यहाँ की समर की है शिमला और विंटर की है धर्मशाला। जयराम ठाकुर जो कि यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, ये आपको याद रखना है। जयराम ठाकुर जो कि यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। लोकसभा में 4, राज्यसभा में 3 और विधानसभा में दोस्तों 68 सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा।
मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक। लोकसभा में 21, राज्यसभा में 10, विधानसभा में दोस्तों एक सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। आगे बढ़ेंगे मेघालय। दोस्तों मेघालय के जो राज्यपाल हैं वो कौन है? तो राइट आंसर होगा सत्यपाल मलिक, जो कि मेघालय के राज्यपाल हैं। राजधानी है दोस्तों शिलोंग। कोनराड के संगमा जो कि यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। लोकसभा में दो, राज्यसभा में एक और विधानसभा में दोस्तों साठ सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। आगे बढ़ेंगे नागालैंड। तो नागालैंड के जो नए राज्यपाल हैं वो कौन है? राइट आंसर होगा जगदीश मुखी, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। जगदीश मुखी नागालैंड के राज्यपाल हैं। राजधानी है दोस्तों कोहिमा। मुख्यमंत्री हैं यहाँ की नेफियू रियो। लोकसभा राज्यसभा में एक सीटें और विधानसभा में यहाँ पर साठ सीटें मौजूद हैं। नेक्स्ट होगा सिक्किम। दोस्तों सिक्किम के जो राज्यपाल है वो कौन है? राइट आंसर होगा गंगा प्रसाद, ठीक है। और यहाँ की जो राजधानी है वो है गंगटोक। मुख्यमंत्री है प्रेम सिंह तमांग। लोकसभा में एक, राज्यसभा में एक और विधानसभा में बत्तीस सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। आगे बढ़ेंगे छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ के जो राज्यपाल है दोस्तों वो कौन है? राइट आंसर होगा अनुसुईया उइके, ठीक है। और यहाँ पर राजधानी है यहाँ की नयापुरा, नया रायपुरा। मुख्यमंत्री है भूपेश बघेल। लोकसभा में एक ग्यारह, राज्यसभा में पाँच और दोस्तों विधानसभा में नब्बे सीटें यहाँ पर मौजूद हैं। आगे बढ़ेंगे दिल्ली। तो हम यहाँ से दोस्तों जो कि केंद्र शासित प्रदेश देखने वाले हैं, तो ठीक है, केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल या फिर लेफ्टिनेंट गवर्नर देखेंगे। तो दिल्ली के जो उपराज्यपाल हैं दोस्तों वो कौन है? विनय कुमार सक्सेना। अंडमान निकोबार के उपराज्यपाल कौन है दोस्तों? लेफ्टिनेंट गवर्नर। तो दोस्तों ये है देवेंद्र कुमार जोशी, ठीक है। आगे बढ़ेंगे लद्दाख। तो लद्दाख के उपराज्यपाल का क्या नाम है दोस्तों? श्री रामकृष्ण माथुर, जो कि लद्दाख उपराज्यपाल है। पुडुचेरी के उपराज्यपाल कौन है? तो राइट आंसर होगा दोस्तों तमिलिसाई सुंदरराजन, जिनको अतिरिक्त प्रभार दिया है गया पुडुचेरी का, ठीक है। नेक्स्ट होगा चंडीगढ़ के प्रशासक का क्या नाम है? तो दोस्तों चंडीगढ़ के जो प्रशासक है वो है बनवारी लाल पुरोहित। आगे बढ़ेंगे जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल का क्या नाम है? सही जवाब होगा मनोज सिन्हा, जो कि जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं। नेक्स्ट होगा दादर और नागर हवेली तथा दमन व दीव के प्रशासक कौन है? राइट आंसर होगा श्री प्रफुल्ल पटेल, ठीक है। तो ये जो कि दादर और नागर हवेली, दमन व दीव के प्रशासक हैं। तो दोस्तों ये रही आज की हमारी वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा टेलीग्राम ग्रुप का, वहाँ से आप इसको इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।